दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निशांत और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Defence Tutor में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम NDA 1 2021 के जो एग्जामिनेशन डेट है उसके बारे में यहाँ पे आपको डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए और यहाँ से समझिए कि आपके एग्जामिनेशन डेट कब होंगे, आपके एडमिट कार्ड कब आएंगे, आपका एग्जामिनेशन डेट का एंड कब होगा, स्टार्ट कब होगा। साथ ही साथ ये भी जानेंगे यहाँ पे आप कि कौन कौन बच्चे इस एग्जाम के लिए एलिजिबल होंगे, उनके एज क्राइटेरिया क्या क्या होंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आपको बता दें कि यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा सबसे लेटेस्ट अपडेट आपको मिलेगा। साथ ही साथ आप इस चैनल से डिफेंस एग्जाम के लिए मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि कौन से कौन से डेट को, किस किस डेट्स को आपका क्या क्या क्राइटेरिया, क्या क्या सॉरी क्या क्या आपका होगा वहाँ पे उस डेट को। तो चलिए दोस्तों आपका इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में बात करें तो आपका डेट ऑफ नोटिफिकेशन की अगर बात करें कि डेट ऑफ नोटिफिकेशन आपको कब आएगा, थर्टी ट्वेल्व ट्वेंटी ट्वेंटी को, यानी आपके दिसंबर महीने में तीस दिसंबर को आपको डेट ऑफ नोटिफिकेशन आएगा। इस तारीख से आपको क्या करना पड़ेगा, डेट को भरना पड़ेगा, यानी आपको सॉरी फॉर्म को भरना पड़ेगा। साथ ही साथ आपको बता दें कि last date of form filling, अगर last date of form filling की बात करें तो उन्नीस एक यानी आपके जनवरी में, आपके जनवरी में क्या होंगे, फॉर्म का एंड हो जाएगा आपको उन्नीस नवंबर, उन्नीस जनवरी से और थर्टी तीस दिसंबर से और उन्नीस नवंबर उन्नीस जनवरी से पहले आपके इनके बीच में आपको फॉर्म फिलअप कर देना होगा। साथ ही साथ अगर हम एक्सपेक्टेड एडमिट कार्ड की बात करें तो हर साल जैसे हर साल में देखे जाते हैं तो आपके लास्ट वीक ऑफ मार्च में ही आपके क्या होते हैं, एडमिट कार्ड वहाँ वहाँ पे आ जाते हैं। लास्ट वीक ऑफ मार्च में ही लगभग एडमिट कार्ड हमेशा मिल जाते हैं। तो इस बार भी यही होगा। यूपीएससी हमें इस बार पूरे एकदम जोर शोर से अपने कैलेंडर को अपना निकाल चुका है, वो अपने कैलेंडर को जारी कर चुका है और वो उसी कैलेंडर के मुताबिक, उसी कैलेंडर के अनुसार ही वो एग्जाम लेगा। क्यों लेगा? क्योंकि तब तक आपका कोरोना का वैक्सीन आ गया होगा और जैसा कि यूपीएससी का कहना है कि उस समय तक कोरोना का वैक्सीन आ गया होगा तो हम अपने एग्जाम को प्रॉपर वे से लेंगे, प्रॉपर जो डेट है हम उसी डेट को लेंगे। तो आपके लिए यही बताना चाहते हैं आप दोस्तों आपको कि आप प्लीज़ अच्छे से एग्जाम की प्रिपरेशन अभी से स्टार्ट कर दें ताकि आपको एग्जाम के एग्जाम में आपको प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों एक और आपको बताना चाहते हैं चीज़ कि क्या आप जो भी बच्चे NDA का एग्जाम दे रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो NDA complete course of chemistry हम अपने वीडियो पे अपने चैनल पे हम डाले हुए हैं। सिक्सटी प्लस सिक्सटी प्लस इवन कहे तो सिक्सटी सेवन प्लस हम इस पर वीडियो डाल चुके हैं। तो आप जाके देखिए, चेक कीजिए, अगर आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिएगा, जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अभी इस पर रेगुलर अपडेट हो रहे हैं, इस पर और लगातार वीडियो डाला डाला जा रहा है। तो आप बहुत सारे बच्चे के कहने के अनुसार कुछ वीडियो फास्ट है, कुछ वीडियो स्लो है, तो आप उसे अपने स्पीड्स के मुताबिक उसको मेंटेन करके खुद से देख सकते हैं। तो प्लीज़ देखिए, जाके बताइए कि कैसा लग रहा है वीडियो और क्या हमें और आगे अच्छे अच्छे वीडियोस में डालने चाहिए या फिर नहीं डालना चाहिए। बहुत सारे बच्चों का अच्छा रिस्पॉन्स आया है, तो आप भी जाके देखिए वहाँ पर और बताइए हमें कि आपको कैसा लग रहा है। तो चलिए अगर हम अपने आगे की बात करें, इस 2021 के हमने जो एग्जामिनेशन की बात कर रहे थे, तो साथ ही साथ समझे तो डेट ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो एटीन फोर ट्वेंटी ट्वेंटी वन यानी आपके चौथे महीने में, आपके अप्रैल महीने में, अप्रैल में एटीन तारीख अठारह अप्रैल को आपका ये क्या होगा, एग्जाम को कंडक्ट करवाया जाएगा। तो प्लीज़ आप अभी से एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन कर दीजिए ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो। तो आपका इसका कंफर्मेशन की बात करें तो आप यूपीएससी के द्वारा जो कैलेंडर जारी किया गया है, यूपीएससी के द्वारा जो कैलेंडर जारी किया गया है, आप उस कैलेंडर से जाके देख सकते हैं कि आपका एग्जाम कब करवाया जा रहा है, आपका एग्जाम कब करवाया जा रहा है। आप यूपीएससी के वेबसाइट पे जाइए और यूपीएससी कैलेंडर 2021 का डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पे आपको पूरे अच्छे से इसमें CDS, NDA सब के बारे में आपको यहाँ पता चल जाएगा। तो प्लीज़ जाइए, आप डाउनलोड करके देखिए, आपको पूरा कन्फर्मेशन मिल जाएगा। मेरा काम है आपको रेगुलर अपडेट देते रहना, तो हम जो अपना जो मेरा जो काम है वो हम कर रहे हैं, आप अपना काम अच्छे से कीजिए। और चलिए दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, यहाँ से कुछ अगर इन्फॉर्मेशन मिल रहा हो तो हमें चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट समझते हैं हम, ये तो हम समझ चुके हैं। नेक्स्ट समझते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में कि what is eligibility criteria, कि हम कब एग्जाम, कौन कौन बच्चे इस एग्जाम को फुल फुलफिल कर सकते हैं, यानी उस एग्जाम को रजिस्ट्रेशन इसका कर सकते हैं। तो दोस्तों बात करें अगर रजिस्ट्रेशन की, अगर फॉर्म फिलअप करने की बात करें तो पहला आपके जो जो बच्चे जिनके जिनके डेट ऑफ बर्थ, जिनके D O B date of birth second July two thousand two से आपके क्या हो बाद में हो, पहले ना हो, not earlier, जिनके सेकेंड जुलाई 2002 के बाद हो, और साथ ही साथ not later than first July 2005, और नहीं कि फर्स्ट जुलाई 2005 के उनका बाद हो, यानी आपके टू सेकेंड जुलाई 2002 से फर्स्ट जुलाई 2005 के बीच में अगर आपका, इसके बीच में अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस एग्जाम के फॉर्म भर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा यही कहना था कि जो जो बच्चे इस न्यूज़ को देख रहे हैं तो दोस्तों में और शेयर कीजिए, उन्हें भी बताइए और सभी इन्फॉर्मेशन को अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए, सबको बताते चलिए ताकि वो भी अपने एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर सके। तो चलिए वीडियो को यहीं तक रखते हैं, और वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा और यहाँ से कुछ इन्फॉर्मेशन मिला होगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, और फिर मिलेंगे अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।